हेलो बच्चों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Om learning classes में। तो आज की वीडियो में हम लोग स्टार्ट करेंगे Class 12 का चैप्टर नंबर वन, जो कि है गैर व्यापारिक संस्थान। तो इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि गैर व्यापारिक संस्थान किसे कहते हैं, इसकी प्रकृति, उद्देश्य, विशेषताएं क्या होती हैं। साथ ही देखेंगे कि व्यापारिक तथा गैर व्यापारिक संस्थान में क्या-क्या अंतर होते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं गैर व्यापारिक संस्थान के अर्थ की। तो देखिए, ऐसे संस्थान जिनकी स्थापना समाज कल्याण के लिए या समाज में कला और संस्कृति को बढ़ावा देने के लिए की जाती है, गैर व्यापारिक संस्थान कहलाते हैं। आमतौर पर इन संस्थानों का जो मुख्य उद्देश्य होता है वो होता है समर्पित सेवा देना, ना कि लाभ कमाना। सरल शब्दों में समझे तो जिन संस्थानों का उद्देश्य लाभ कमाना नहीं होता है वो गैर व्यापारिक संस्थान कहलाते हैं। अब गैर व्यापारिक संस्थानों को और अच्छे से समझने के लिए आइए हम लोग इसकी प्रकृति को समझ लेते हैं। तो देखिए, गैर व्यापारिक संस्थान की प्रकृति का मतलब क्या हुआ कि इसके अंतर्गत कौन-कौन से संस्थान को हम लोग शामिल कर सकते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं, सबसे पहले सेवा देने वाले संस्थान, यानी कि ऐसे संस्थान जिनका उद्देश्य सेवा देना होता है, यानी कि अस्पताल, अनाथालय, ये सब। दूसरे में शैक्षणिक संस्थान, ये भी विद्यालय, महाविद्यालय भी एक प्रकार की सेवा प्रदान करते हैं। धार्मिक संस्थान, मंदिर मस्जिद का कोई भी उद्देश्य लाभ कमाने का नहीं होता, इसलिए ये भी गैर व्यापारिक संस्थान के अंतर्गत आते हैं। सामाजिक संस्थान जिसके अंतर्गत पुस्तकालय आते हैं। खेल संस्थान यानी कि खेल क्लब, यानी कि ऐसे संस्थान जो कि खेल आदि का जो है प्रैक्टिस करवाते हैं। मनोरंजन संस्थान जिसमें मनोरंजन समितियाँ आती हैं। सांस्कृतिक संस्थान जो कि सांस्कृतिक कार्यक्रम करवाते हैं। पेशेवर संस्थान जैसे कि डॉक्टर, इंजीनियर के जो कॉलेज होते हैं, ये सारे संस्थान। और राजनीतिक संस्थान में जो हमारे राजनीतिक दल होते हैं, ये सभी हमारे गैर व्यापारिक संस्थान के अंतर्गत आते हैं। अब बात कर लेते हैं गैर व्यापारिक संस्थानों के विशेषताओं की। तो सबसे पहले आता है हमारे कि गैर व्यापारिक संस्थाओं का जो अस्तित्व होता है वो अपने सदस्यों से पृथक होता है, यानी कि इनके सदस्य जो है वो अलग माने जाते हैं और ये जो संस्था है वो अलग मानी जाती है। किसी भी सदस्य के आने या जाने का संस्था पे कोई असर नहीं पड़ता है। दूसरा है, इन संस्थाओं का जो मुख्य उद्देश्य होता है वो सेवा करना होता है, ना कि लाभ कमाना। ये संस्थाएं अपने कोष की व्यवस्था, यानी कि अपनी जो इनकी जो धन की व्यवस्था होती है वो सामान्यतः कैसे होती है, अपने सदस्यों, सरकार या फिर अन्य व्यक्तियों से जो इन्हें धन राशि प्राप्त होती है दान या चंदा के रूप में, उससे करती हैं। इन संस्थाओं का जो प्रबंध होता है वो इनके द्वारा चुने हुए सदस्यों के द्वारा किया जाता है। इन संस्थाओं में सामान्यतः सभी लेन देन नकद होते हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पर मेनली सेवा का आदान प्रदान होता है और सेवा का आदान प्रदान विशेष प्रकार से नकद में ही किया जाता है। गैर व्यापारिक संस्थाओं में रोकड़ पुस्तक ही मुख्य पुस्तक होती है। इन संस्थाओं के अंतिम खातों के अंतर्गत प्राप्ति भुगतान खाता, आय व्यय खाता और आर्थिक चिट्ठा बनाया जाता है। इन संस्थाओं की आय का जो मुख्य साधन होता है वो इनके सदस्यों से प्राप्त चंदा, दान या फिर अनुदान होता है। इन संस्थाओं के लेखे जो होते हैं वो कोष लेखांकन विधि के आधार पर किए जाते हैं। कोष लेखांकन विधि क्या होती है ये हम लोग आगे समझेंगे। आइए अब देख लेते हैं कि किन उद्देश्यों की पूर्ति के लिए ये संस्थान स्थापित किए जाते हैं।
तो सबसे पहला उद्देश्य इनका है समाज के विभिन्न वर्गों की सेवा करना। कला और संस्कृति को बढ़ावा देने के लिए इन संस्थानों की स्थापना की जाती है। अपने सदस्यों के हितों की रक्षा करना भी इनका एक उद्देश्य होता है। विभिन्न प्रकार की सेवाओं को निःशुल्क या कम से कम मूल्य में ज़रूरतमंदों तक पहुँचाने के लिए भी ये संस्थान स्थापित किए जाते हैं। आइए अब देख लेते हैं व्यापारिक तथा गैर व्यापारिक संस्थान में क्या अंतर होते हैं। तो सबसे पहला अंतर है इनका उद्देश्य। व्यापारिक संस्थाओं का जो मुख्य उद्देश्य होता है वो होता है लाभ कमाना, जबकि गैर व्यापारिक संस्थाओं का मुख्य उद्देश्य सेवा प्रदान करना होता है। स्वामित्व की बात करें तो इन संस्थाओं यानी कि व्यापारिक संस्थाओं का जो स्वामित्व होता है वो सामान्यतः पूंजी लगाने वाले व्यक्तियों के पास होता है, जबकि जो गैर व्यापारिक संस्थान होते हैं इनमें पूंजी का कोई जो है अस्तित्व नहीं होता। यहाँ पे पूंजी कोष के द्वारा सारे कार्य किए जाते हैं। तो पूंजी कोष में जो धन लगाया जाता है तो उन धन लगाने वाले व्यक्तियों को सब्सक्राइबर कहते हैं। प्रतिफल के बारे में बात करें तो जो व्यापारिक संस्थान होते हैं इनमें जो क्रियाकलाप होते हैं उनका प्रतिफल लाभ हानि के रूप में जाना जाता है, जबकि गैर व्यापारिक संस्थाओं के क्रियाकलापों का जो प्रतिफल होता है वो बचत या न्यूनता यानी कि सरप्लस या डेफिसिट के रूप में जाना जाता है। दूसरा अंतर है अंतिम खातों का। जो व्यापारिक संस्थान होते हैं इनके जो अंतिम खाते यानी फाइनल अकाउंट होते हैं इसके अंतर्गत व्यापारिक खाता, लाभ हानि खाता तथा आर्थिक चिट्ठा बनाया जाता है, जबकि जो गैर व्यापारिक संस्थान होते हैं इनके अंतिम खातों के अंतर्गत प्राप्ति भुगतान खाता, आय व्यय खाता तथा आर्थिक चिट्ठा बनाया जाता है। आधिक्य की बात करें तो जो व्यापारिक संस्थान में आय का व्यय पर आधिक्य यानी कि जो प्रॉफिट होता है उसको सदस्यों में बांटा जाता है, जबकि गैर व्यापारिक संस्थानों में जो आधिक्य की राशि होती है वो कल्याणकारी योजनाओं में यानी कि जो भविष्य में जो योजनाओं पर कार्य करना है उसमें लगाया जाता है, इन्हें लाभ के रूप में वितरित नहीं किया जाता है। कोष प्राप्ति, व्यापारिक संस्थानों की जो कोष प्राप्ति है यानी कि जो धन की प्राप्ति है वो उनके सदस्यों द्वारा जो पूंजी लगाई गई है उससे होती है, जबकि गैर व्यापारिक संस्थानों में कोष की जो प्राप्ति होती है, धन की जो प्राप्ति होती है वो उनके सदस्यों, सरकार या फिर बाहरी
व्यक्तियों द्वारा दिए गए चंदे या दान से होती है। लास्ट अंतर है लेखांकन विधि। व्यापारिक संस्थान जो है वो गैर कोष लेखांकन विधि का प्रयोग करते हैं, जबकि गैर व्यापारिक संस्थान कोष लेखांकन विधि का प्रयोग करते हैं।
तो आज की वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करते हैं कि आपको ये सभी कॉन्सेप्ट अच्छे समझ में आए होंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।